सो डियर स्टूडेंट्स, करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन फोर कह रहा है कि आपको एक फ्लक्स दिया हुआ है, magnetic flux, that is twenty cos five pi t, t square plus fifty t plus twenty five weber. और क्वेश्चन बोल रहा है आपको t equals to one second से बताओ कितना EMF इंड्यूस होगा। देखो जब भी magnetic flux टाइम के साथ बदलता है, यहाँ देखो टाइम पे आप वन सेकेंड पुट करो तो फ्लक्स कुछ और होगा, टू सेकेंड पुट करो, पुट करो तो फ्लक्स कुछ और आएगा, है ना। तो EMF इंड्यूस हो जाता है। तो हमको पता है फैराडे लॉ क्या कहता है कि जो EMF इंड्यूस होता है वो rate of change of flux के बराबर होता है। मुझे यहाँ सिर्फ EMF का मैग्नीट्यूड निकालना है, तो इसलिए मैं यहाँ नेगेटिव साइन को इग्नोर कर रहा हूँ। तो मेरे को सिर्फ इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करना है। तो let us differentiate this equation. तो ट्वेंटी की जगह तो आप ट्वेंटी, ये पूरे मैंने इक्वेशन ऐसे सब्सटीट्यूट कर दिया, twenty cos five pi t plus t square plus fifty t plus twenty five. अब ट्वेंटी को हम बाहर ले लेते हैं, इसका इंडिविजुअल डिफ्रेंशिएशन करना है, इसका इंडिविजुअल, इसका इंडिविजुअल और इसका इंडिविजुअल। तो ट्वेंटी को मैंने बाहर ले लिया, फिर डिफ्रेंशिएशन करूंगा कॉस फाइव पाई टी का। तो कॉस इसको पूरे को पूरे को थीटा मान लेता हूँ, ठीक है ना। तो कॉस थीटा का डिफ्रेंशिएशन होता है माइनस साइन, ये आपका थीटा आ जाएगा फाइव पाई टी, ठीक है। अब फाइव पाई टी भी एक फंक्शन है आपका, तो फंक्शन इन फंक्शन मतलब ये पूरा भी कॉस थीटा है, फिर अंदर भी इसके एक और फंक्शन है, तो दो फंक्शन है ये। तो फिर हमको फाइव पाई टी का भी इंटीग्रेशन, अ, डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा और इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो फाइव पाई टी का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा फाइव पाई, ठीक है। तो हमारा twenty cos five pi t का डिफ्रेंशिएशन होगा twenty into minus sine five pi t into five pi, ये इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। टी स्क्वायर का हो जाएगा टू टी, फिफ्टी टी का हो जाएगा फिफ्टी और ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा ज़ीरो। अब हमको t equals to one second पे EMF फाइंड करना है, तो जहाँ पे टी है वहाँ पे हम वन पुट कर देंगे। ये twenty into minus sine five pi into five pi, ये टू इंटू वन टू हो जाएगा और फिफ्टी एज इट इज़ रह जाएगा। साइन फाइव पाई होता है आपका ज़ीरो, क्यों? देखो, देखो ये होगा साइन का ग्राफ है ये, तो यहाँ से स्टार्ट होएंगे, ये नाइन्टी यानी कि पाई बाई टू आ जाएगा, यहाँ पे एक साइकिल कंप्लीट होगी यानी कि पाई, तो साइन पाई पे कितना होता है, ज़ीरो होता है। ऐसे ही टू पाई पे भी ज़ीरो होता है, ऐसे ही चलता जाएगा, three pi, four pi, five pi सब पे ज़ीरो होता है, तो ये आपका ज़ीरो हो जाएगा। तो बचेगा क्या सिर्फ आपके पास ये, that is fifty two volt आपका आंसर हो जाएगा। Thank you.